दोस्तों तो एक बार फिर से हमारे वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज दोस्तों हमारे पास है रेडमी का 8A, इसमें लगा है FRP lock. तो आज हम FRP कैसे बाईपास करेंगे आपको डायरेक्टली दिखाएंगे। दोस्तों मैंने सेटअप को कंप्लीट कर लिया है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें किस तरह से FRP lock लगा होता है। ये देखिए, ये FRP lock लगा हुआ है, not sign it in. Setup पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं वापस आ गया है। तो अब क्या करना है, आपने सबसे पहले अपने फ़ोन को वाईफाई से अटैच कर लेना है। तो जैसे जैसे मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा उसी तरह से आपने सेम करना है, ठीक है। तो जैसे वाईफाई से पहले अपने फ़ोन को अटैच कर लेना। तो मैंने अपने वाईफाई से अपने फ़ोन को अटैच कर लिया है। उसके बाद अपने स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करके ऐड नेटवर्क में जाना है। यहाँ पे आप कुछ भी टाइप कर लेना, उस वर्ड्स को सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर एक एरो का निशान आता है, आपने उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मैसेज वाला चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपका वहाँ पे जो सेंड करने वाला होगा वहाँ पे आप कोई भी एक सीरियल नंबर डाल देना, जिसको भी हम जैसे सेंड करते हैं। और यहाँ से अपने जो भी अपने टाइप किया होगा ना उसको डिलीट करके वहाँ पे अपना लिखना है W W YouTube dot com. तो मैं अब जिस तरह से लिख रहा हूँ आप उस तरह से इसमें लिख देना। अब यहाँ पर देखो साइड सेंड करने वाला ऑप्शन हाइडन हो रखा है, बिल्कुल सेंड नहीं हो रहा। तो अपना क्या करना है, इसमें सिम डालना है। तो चलिए मैं इसमें पहले सिम डाल लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसमें सिम डाल दी है। तो ये देखिए हमारा वो साइन ग्रीन हो गया है। अब इसको हम क्लिक कर देंगे तो हमारा मैसेज सेंड हो चुका है। तो देखिए हमारा डब्ल्यू यूट्यूब आ गया, इसको क्लिक कर देंगे तो हमारा यूट्यूब ओपन हो जाएगा। यूट्यूब यूट्यूब ओपन होते ही अब अपने क्या करना है, सबसे पहले आप यहाँ से क्लिक करके अगर आप आपका ऑप्शन आता है क्रोम वाला तो ठीक है, नहीं तो यहाँ सर्च में जाओ। सर्च में जाने के बाद अपने इसमें मोबाइल गुरु 4 टाइप कर लेना है। जैसे ही इसके वीडियो आ जाएंगे आप इसमें ये नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आप इसके डिस्क्रिप्शन पे जाना। आप इसके डिस्क्रिप्शन पे जाओगे तो आपको यहाँ पे वेबसाइट्स मिलेंगी। तो जहाँ पे आपको लगता है कि ये वेबसाइट पे लेकर जाएगा तो वो क्रोम के थ्रू जाएगा। डब्ल्यू डब्ल्यू वाली वेबसाइट पे जब क्लिक करोगे आप सीधे क्रोम पे चले जाओगे। क्रोम पे जाने के बाद अपने स्क्रीन नो कर देना है और यहाँ पे आपका सर्च बार खुल जाएगा। अब आप यहाँ पे टाइप करना है मोबाइल गुरु 4 FRP।
तो इस तरह से आपने यहाँ पे टाइप कर लेना और यहाँ पे थोड़ा सा FRP bypass आ जाएगा। तो जैसे ही आप FRP bypass लिख लेंगे तो फर्स्ट वाले लाइन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आप इसको स्क्रॉल डाउन करना। थोड़ा सा नीचे आने पर आपको इस तरह के ऐप्स वगैरह मिलेंगे। तो आपने सबसे पहले एक लॉन्चर डाउनलोड कर लेना है। इसको क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो आप एक कुछ इस तरह से अपना लॉन्चर डाउनलोड कर लेना। तो मेरा देखो लॉन्चर डाउनलोड होने वाला है और मैं आपको उसको ओपन करके दिखा देता हूँ। जो भी सेटिंग्स होंगी आप उसको क्लियर कर देना। जैसे यहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये सारे ऑप्शन आपको आएंगे जैसे मुझे आ रहे हैं। अगर दोस्तों वीडियो हमारा पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसी तरह के वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे अपने एरो पे टिक करके इसको बैक कर देना है, फिर इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो हमारा अपेक्स लॉन्चर इंस्टॉल हो जाएगा। इसको हम अलाउ कर देंगे। जैसे ही हमारा अपेक्स लॉन्चर इंस्टॉल हो जाता है इसको हम ओपन कर लेंगे। ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। तो आपने सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है। दोस्तों ये फिर से बैक मार गया है। तो आपने क्या करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके डाउनलोड पे जाना। एपेक्स लॉन्चर को दोबारा से इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद उस, आपने उसको ओपन करना है। तो दोस्तों ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपने सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद इसको स्क्रॉल डाउन करना है। आपने इसका डेवलपर ऑप्शन ढूंढना है। तो डेवलपर ऑप्शन ढूंढने के लिए आप ऑल स्पेक्स में जाएंगे। उसके बाद बेस बैंड आइस पे डबल टैप करेंगे बार बार, तो आपका ये कुछ और ही खुल गया। इसमें देखते हैं इसमें किसके अंदर है डेवलपर ऑप्शन। इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। एंड्रॉयड में तो एंड्रॉयड का वर्जन खुल गया। डेवलपर ऑप्शन शायद यहीं कहीं होगा। ये इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, यहाँ पे है। ये देखो दोस्तों डेवलपर ऑप्शन ओपन हो चुका है। MIUI वर्जन के अंदर डेवलपर ऑप्शन था इसके। तो हम एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे पहले।
एडिशनल एक्सेसिबिलिटी के बिल्कुल ठीक नीचे डेवलपर ऑप्शन, इसको क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे तो डेवलपर ऑप्शन कुछ खोला ही नहीं है, यानी कि आप इस ट्रिक से नहीं कर सकते। तो यहीं पे हमारी एक दूसरी ट्रिक भी शुरू हो जाती है। इसको बैक करके हम सबसे पहले क्रोम में जाएंगे। क्रोम में जाने के बाद आपने यहाँ से बैक करना थोड़ा सा, क्रोम के अंदर ही आपने थोड़ा सा इसको बैक करना है, वहीं पे जाना जहाँ पे ये सारे सॉफ्टवेयर थे। जैसे आप सॉफ्टवेयर में पहुँच जाएंगे तो यहाँ से आपने एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, google account मैनेजर। तो ये जो google account मैनेजर 9 है, आपने इस पर क्लिक करना है 9 पर। तो जैसे ही हमारा google account मैनेजर 9 आ जाएगा, आपने उसको सीधा डाउनलोड कर लेना है। google account मैनेजर, उस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों मेरा डाउनलोड स्टार्ट हो गया है। आपने भी कुछ इस तरह कैसे डाउनलोड कर लेना। देखो मेरा वर्जन 9 डाउनलोड हो रहा है। जैसे ही आपका ये डाउनलोड हो जाता है, आपने इसको इंस्टॉल कर देना है उसी वक्त। तो मैंने इसको इंस्टॉलिंग पे कर दिया है। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको डन कर देंगे। बस डन हो गया। बैक करेंगे इसको। बैक करने के बाद इसको स्क्रॉल ऑन करके जो FRP 1 लिखा है आपने वहाँ पे क्लिक करना है, बाईपास पे इसको डाउनलोड कर लेना है। ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। इसको हम कर देते हैं क्लिक, देख लेते हैं डाउनलोड हो चुका है हमारा। इंस्टॉल कर लेते हैं इसको। दोस्तों इसको इंस्टॉल करने के बाद आपने इसको ओपन करना है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ। तो दोस्तों हमारे पास आ गया है यहाँ पे देखो। तो यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करेंगे, ब्राउज पे क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे। आप डायरेक्टली google account पे पहुँच जाएंगे। वहाँ पे आप किसी भी आईडी से लॉगिन कर लेना। जैसे ही वहाँ पे लॉगिन होगा वहाँ से इंटरफेस कट जाएगा। लॉगिन करने के बाद आप उसको बैक कर लेना। तो कुछ इस तरह से बैक करोगे, बैक करते जाओगे करते जाओगे तो कुछ इस तरह से होगा। अपने सेटिंग में जाना है पहले। सेटिंग में जाके अपने जो भी लॉगिन किया है ना उसको एक बार चेक कर लेना कि वो लॉगिन हो गया है या नहीं हो गया है। आपके पास जो भी ईमेल हो, आप जिसका पासवर्ड आपको मालूम हो उसके साथ आप उसको लॉगिन कर लेना। तो जैसे हम जाएंगे, हमने अकाउंट में जाना है और चेक करना है हमें अपना अकाउंट। आपके अकाउंट के अंदर आपका जीमेल दिखना चाहिए और उसके बाद आप फ़ोन को कर लेंगे रीस्टार्ट। दोस्तों मेरा फ़ोन हो चुका है अब रीस्टार्ट। मैं आपको दिखाता हूँ प्रॉपर। फ़ोन मेरा स्टार्ट हो चुका है।
अब आपने यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी ऑप्शन आएंगे आगे बढ़ते जाना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करके आगे बढ़ते जाना है। ये देख सकते हो ऐड अकाउंट ऑप्शन आ गया है, आपको भी सेम ऐसे ही दिखाई देगा। और दोस्तों मैं अपना अकाउंट दिखा नहीं सकता, वो प्राइवेसी है, ठीक है, इसलिए मैंने वो ईमेल आईडी वाला दिखाया नहीं था। आप डाल के आराम से कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आप मुझे चाहो तो कमेंट करके पूछ भी सकते हो अगर कोई ऐसी दिक्कत आती है तो, आपको सोल्यूशन फ़ोन पे ही मिल जाएगा। अब अपने यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद इसको एग्री कर देना, उसका फिर नेक्स्ट कर देना, फिर इसको सेटअप को कंप्लीट को क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों देख सकते हो अब हमारा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारा FRP lock bypass हो चुका है, हमारा फ़ोन पूरी तरह से स्टार्ट हो चुका है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। इसी तरह की वीडियो मिलते रहेंगे।